नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं GO vlogs और मैं हूं आपके साथ भास्करानंद डोभाल। एक मेल हथेली है, बावन वर्षीय मेल हथेली यहाँ पे साफ दिखाई दे रही है। देखिएगा, सबसे पहले आपका हाथ कुछ कह रहा है। क्या कह रहा है? आपकी जो हृदय की लकीर है इस प्रकार से जाती हुई कहीं ना कहीं आपके जो इंडेक्स फिंगर है, आपकी जो मिडिल फिंगर है, उनके बीच में देख रही है। और इस पे आचार्य बृहस्पति जी, जो हमारी हथेली में बैठने वाले प्रथम आचार्य हैं, देवगुरु बृहस्पति, जुपिटर का प्रभाव आ रहा है, जुपिटर का बलाबल आ रहा है। साथ में जो आपकी मिडिल फिंगर है, इसके नीचे जो भाग्य स्थान होता है शनि, उस पर्वत का प्रभाव भी इस रेखा पे पड़ रहा है। और जब हमारी हृदय रेखा पे देवगुरु बृहस्पति और जो जिसको हम न्याय का देवता कहते हैं, देवता का मतलब होता है देने वाला, देवता का हिंदी अर्थ होता है देने वाला, तो ये भाग्य स्थान है। ये आपके कर्मों के अनुसार उसका फल देता है, इसीलिए इसको शनिदेव कहते हैं, देवता देने वाला, गुण धर्म सब कुछ यही देता है। जरूरी नहीं है धन, देवता का मतलब ही नहीं, ये नहीं है कि धन देने वाला, ये आपका भाग्य स्थान है, आपके कर्मों के अनुसार उसका फल देता है, उसका प्रभाव आपकी हृदय की लकीर पे पड़ रहा है। इसका मतलब है आप अपने जीवन काल में बड़े महत्वाकांक्षी व्यक्ति हैं और आपकी महत्वाकांक्षा अभी भी बहुत ज़्यादा है, तीव्र महत्वाकांक्षा। आपकी सोच जो है बहुत आगे बढ़ने की यहाँ पे होती हुई दिखाई दे रही है। आपकी हृदय रेखा पे इस समय, वर्तमान समय में गुरु का प्रबल प्रभाव पड़ रहा है, जिसके प्रभाव के कारण आपकी जो इच्छा है यहाँ पे टॉप लेवल पे पहुंचने की होती हुई दिखाई दे रही है। और किन क्षेत्रों पर बृहस्पति का प्रभाव किन क्षेत्रों पे होता, उन क्षेत्रों पर इसका प्रभाव होता है। शिक्षा का क्षेत्र में इसका प्रभाव होता है, इंजीनियरिंग, चिकित्सा, वाणिज्य, मैनेजमेंट, राजनीति और कानून, इन क्षेत्रों में से एक दो क्षेत्रों में कहीं ना कहीं आपकी इच्छा जो है एक टॉप लेवल तक पहुंचने की हो रही है।
गुरु के प्रभाव पड़ने के कारण। लेकिन वहीं शनि का प्रभाव भी पड़ रहा है, जिसके प्रभाव के चलते ये बता रहा है कि आप आगे बढ़ने के लिए चाहे किसी का इस्तेमाल करना पड़े करेंगे, कोई हथकंडा इस्तेमाल पड़े करना पड़े करेंगे, एन केन प्रकारेण जो भी आपसे हो जाए वो करेंगे, क्योंकि शनि का बलाबल आ रहा है, शनि का प्रभाव पड़ रहा है। ये आपकी हथेली की रेखा कह रही है। अब आपकी हथेली में एक राजयोग भी है और इसने आपको फायदा भी दिया है जिस समय ये राजयोग जो है अपनी बलाबल स्थिति में था। देखिए थोड़ा हमारी रिसर्च के अनुसार है ये, ये कागजों में नहीं लिखा है, ये हमने अपनी रिसर्च में पाया है और लोगों का जो फीडबैक आया है वो लगातार आता है। ज़्यादातर देखिएगा योग कैसा बनता है, प्रबल योग। जब आपकी हथेली इस प्रकार से आयताकार हो तो आपका करियर का जो मामला होता है ज़्यादातर 95% मामले में वो मस्तिष्क से कार्य करने वाला होता है। और ऐसे व्यक्ति जो होते हैं कहीं ना कहीं उनके अंदर एनालिटिकल स्वभाव जन्म लेता है। उसके साथ साथ अगर मस्तिष्क रेखा भी एकदम स्पष्ट हो जैसे आपकी है इस आकृति के साथ साथ, और ऊर्ध्व चंद्रमा में समाहित हो जाए, तो ये आपके बौद्धिक स्तर को बताता है कि व्यक्ति का जो बौद्धिक स्तर है वो अत्यंत श्रेष्ठ है। व्यक्ति विवेकवान है और अपने विवेक से हर समय कुछ न कुछ सोचने वाला है, कुछ न कुछ जीवन काल के लिए योजनाएँ बनाता है। और जब हथेली का आकार ऐसा हो, मस्तिष्क की रेखा ऐसी हो, तो ऐसे लोग मस्तिष्क से कार्य करने वाले हो सकते हैं। आप कह सकते हैं उच्च पदस्थ अधिकारी, सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य करने वाले होते हैं। निश्चित ही ये राजयोग वाले व्यक्ति। अब राजयोग केवल आकृति और मस्तिष्क रेखा से नहीं भांपना चाहिए, दो चीजें उसमें और देखनी है। क्या देखिएगा तो 100% आपका राजयोग बनता है। अगर कोई व्यक्ति जो है करियर की तरफ जो है डिसीजन नहीं ले पा रहा है कि व्यापार करूँ या नौकरी करूँ, वो अपनी हथेली को इस प्रकार से देखे, आपको आपकी हथेली आपका उत्तर दे देगी, आपके प्रश्न का उत्तर। अब यहाँ पे देखिएगा, आपकी जो मरकरी है ये, इसके ऊपर जो उंगली ये सीधी खड़ी है, अत्यंत श्रेष्ठ है, सीधी खड़ी है, और जो आपकी सूर्य की उंगली है इसके पहले पूर्व तक पहुँच रही है, ये अत्यंत श्रेष्ठ होता है। अत्यंत श्रेष्ठ इस स्थिति को माना जाता है। ऐसे जो व्यक्ति होते हैं या तो उत्कृष्ट व्यापारी होंगे, प्रैक्टिकल रूप में देखें या तो ऐसा व्यक्ति आपको व्यापारी वर्ग का व्यक्ति मिलेगा। अगर नौकरी कर रहा हो, चाहे प्राइवेट नौकरी हो चाहे सरकारी नौकरी हो, ऐसा व्यक्ति अधिकारी लेवल का होगा, उच्च वर्ग का व्यक्ति होता है, ऐसा श्रेष्ठ होता है और अपने जीवन में सफल व्यक्ति होता है। अब क्यों होता है? क्योंकि ये उंगली जब लंबवत खड़ी होती है और इसके पहले पोरवे तक पहुंचती है तो आपके अंदर जन्मजात एक गुण को देती है कि अपने बलबूते पर कुछ करने वाला गुण, दूसरे के सहारे नहीं रहना, अपने ही बलबूते पर कुछ करने वाला गुण ये देती है, इसीलिए ये श्रेष्ठ बनाती है। अब राजयोग के लिए एक और उंगली देखते हैं, जो हमने पाया है अपने उसमें, वही चीज हम आपको कह रहे हैं। ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है और शनि की तरफ झुक रखी है। ताउम्र सूर्य के जो प्राकृतिक गुण हैं, यश पाने की इच्छा रखना, समाज में मान प्रतिष्ठा पाने की इच्छा तीव्र होना, अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा तीव्र होना, नेम फेम पाने की इच्छा तीव्र होना, ये व्यक्ति के अंदर ये इच्छाएं मौजूद रहती हैं, दबी हुई रहती है और उनके लिए व्यक्ति प्रयत्नशील रहता है। इसका झुकाव बता रहा है कि आपके अंदर कौन सी इच्छाएं प्रबल मात्रा में हैं और किन के लिए आप प्रयासरत हैं। अब यहाँ पे ये उंगली आपकी इस उंगली से कहीं ना कहीं अगर ध्यान से देखें आप, बड़ी है और इससे छोटी है। ये बताती है कि कहीं ना कहीं आपने जीवन में यश की प्राप्ति की है। जब ग्रह अच्छे थे तो यश की आपने प्राप्ति की है, समाज में मान प्रतिष्ठा अभी भी है और आपने इसके कारण मान प्रतिष्ठा पाई है और सफलता पाई है जीवन में। आपके जीवन में सूर्य के गुणों की वजह से, जो प्राकृतिक गुण है, रिस्क लेने की क्षमता रही है, जोखिम उठाने की क्षमता रही है और उस रिस्क में, उस जोखिम में कोई नुकसान भी हो भी जाए तो गिरकर उठने की ताकत भी रही है, हिम्मती स्वभाव। अब हमने अपनी रिसर्च में पाया है कि जब ये उंगली बड़ी हो इस उंगली से और इससे छोटी हो, और ये उंगली बड़ी इसके पहले पूर्व तक पहुंच रही हो और वृहस्पति आपका अत्यंत श्रेष्ठ अवस्था में हो, इसमें वृहस्पति श्रेष्ठ नहीं है, वृहस्पति आपका जो है वर्तमान समय में बहुत ज़्यादा वीक अवस्था में है, ठीक है ना। लेकिन जब ये उंगलियां इस प्रकार हो, वृहस्पति सुंदर अवस्था में हो, तो 99.9% मामले में ऐसा व्यक्ति सरकारी नौकरी की प्राप्ति करता है।
सरकारी नौकरी की प्राप्ति करता है। अगर एक परसेंट किसी परिस्थिति बस ऐसे व्यक्ति को सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य न मिला हो तो ये व्यक्ति फिर व्यापार की तरफ जाता है और व्यापार के कारण पहचाना जाता है, एक उत्कृष्ट व्यापारी होता है। ये राजयोग है। अब इसमें भी ख्याल रखिएगा, अगर हाथ की आकृति इस प्रकार से हो, मस्तिष्क रेखा इस प्रकार से हो, दोनों उंगलियां इस प्रकार से हो तो प्रबल राजयोग है। केवल दोनों उंगलियां इस प्रकार से हो, बृहस्पति का पर्वत अत्यंत श्रेष्ठ हो तो भी राजयोग है। अगर बृहस्पति इतना नहीं, थोड़ा सा कमजोर भी हो और यहाँ पे इस प्रकार का रेखाएं हो और इस प्रकार से जो है जैसे आपकी हथेली में बन रहे स्पष्ट, थोड़ा कमजोर भी हो बृहस्पति लेकिन स्पष्ट वर्ग बन रहे हो, तो ये आपके अंदर कुशल प्रशासक के गुण देते हैं। ऐसा व्यक्ति कुशल प्रशासक होता है। साधारण से साधारण घराने में जन्म लेकर भी अत्यंत उच्च पद तक ऐसे व्यक्ति पहुंचते हैं और पूरे समाज में और कभी-कभी पूरे संसार में सम्मान पाते हैं। और जिस क्षेत्र में इनको नॉलेज होती है वो इस कदर होती है कि उसका टीचिंग तक ऐसा व्यक्ति दे सकता है। ये आपकी हथेली में राजयोग है, संपूर्ण राजयोग। अब आपके सवालों पे चलते हैं और देखते हैं। देखिएगा, यहाँ पे आपका सवाल सबसे पहले है कि आपके जो बेटा बेटी हैं आपसे मारपीट करते हैं और आप पे झूठे आरोप लगाते हैं, कई तरह से आपको परेशान भी करते हैं। किस कारण से? मानी परिवार का जो सुख है वो ठीक नहीं हो पा रहा, यश की प्राप्ति नहीं हो पा रही। ये इस तरह से है। जो सवाल है ये इस प्रकार से है। देखिएगा, सबसे पहले जो ये इंडेक्स फिंगर है, इसके नीचे का जो ये भाग है ये बृहस्पति है, देवगुरु। और ये देवगुरु बृहस्पति कुंडली में हो, जन्मपत्री में हो या हस्तरेखा में हो, सबसे महत्वपूर्ण माने गए हैं, क्योंकि शास्त्र में इनको कई चीज़ों का कारक माना गया है जो हमारे जीवन में सबसे ज़्यादा शुभ या ज़रूरी है। चाहे वो नॉलेज हो आपका, चाहे वो आपका विवाह हो, चाहे संतान हो, चाहे पैतृक संपत्ति हो, चाहे आपका धन हो, इस प्रकार के जो सभी सुख है ना, जो मानव जीवन के लिए चाहिए, कहीं ना कहीं इन्हीं बृहस्पति से देखे जाते हैं। अब ये साधारण अवस्था में बैठ गए हैं तो जो परिवार का सुख है, चाहे संतान हो, पैतृक संपत्ति हो, वाइफ का सुख हो, धन का सुख हो, उन सुखों में ये बराबर कमी कर रहे हैं।
उसके कारण कहीं ना कहीं जो है आपको परिवार का जो ऐश्वर्य मिलना चाहिए था, जो सुख मिलना चाहिए था, इन वृहस्पति के कारण वो सुख आपको नहीं मिल पा रहा है, क्योंकि वृहस्पति बहुत वीक अवस्था में है। और जब गुरु खराब होता है ना, तो याद रखिएगा ऐसे जातकों को गुरु नहीं मिलता है, मानी सही दिशा दिखाने वाले नहीं मिलते हैं, और कहीं ना कहीं जीवन में बहुत बड़े संघर्ष की ओर ये धकेलते हैं। अपने आप को अकेला महसूस ऐसे व्यक्ति करते हैं। अगर आपका गुरु खराब है तो आप यकीन मानिएगा, चाहे संतान का सुख हो, पुत्र पुत्री कोई भी हो, चाहे आपके विवाह का सुख हो, दाम्पत्य जीवन का सुख, धन का सुख हो, किसी भी प्रकार का सुख जो है व्यक्ति को नहीं मिल पाता है। उल्टा संघर्ष ज़्यादा रहता है और मान प्रतिष्ठा की बहुत कमी रहती है, और अपने से बड़ों का, अपने से बड़ों का सपोर्ट नहीं मिल पाता है, चाहे वो उम्र में बड़ा हो, चाहे वो जो है आपके पद में बड़ा हो। अब दूसरी बात है, सूर्य भी जब इस प्रकार से अस्त अवस्था में हथेली में आ जाए तो यश की प्राप्ति नहीं हो पाती है, व्यक्ति को यश नहीं मिलता है। अब दूसरा आपने कहा ओल्ड एज में बेटा बेटी पत्नी का सुख है, देखा ओल्ड एज में अंगूठे के नीचे का जो ये हिसाब किताब है, ये ग्रह आपका अत्यंत श्रेष्ठ है। लेकिन क्या है, इसके साथ अगर ये ग्रह भी श्रेष्ठ होता तो बात ही अलग होती, लेकिन इसके श्रेष्ठ होने से, इसके दबे होने से ये उल्टा फल प्रदान करता है। ऐसी स्थिति में व्यक्ति को मानसिक परेशानी का सामना करना पड़ता है। व्यक्ति का ऐसे में जीवन संकटों और कठिनाइयों के बीच गुजरता है और जीवन में सब कुछ होते हुए भी सुकून नहीं होता है। जीवन में एक प्रकार का जो खुशहाली है वो जीवन में नहीं आ पाती है और किसी न किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा व्यक्ति सोचता है, चिंता भी करता है, बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद भी उसको सुकून नहीं मिल पाता है, संतुष्टि नहीं मिल पाती है, ऊर्जा नहीं मिल पाती है, कहीं ना कहीं उत्साह नहीं मिल पाता है। सुख वाला जो पार्ट है उस सुखों में कमी करता है, सुख नहीं भोग पाता है व्यक्ति। अब ओल्ड एज की बात रही, ओल्ड एज के लिए ये बहुत अच्छा है और यहाँ पे इन दोनों के बीच भी गैप नहीं है और ये अपने आप अपनी स्थिति में आ जाएगा जो मैं उपाय दूँगा। निश्चित तौर पे आपको लेट मिलेगा, अभी समय लगेगा, लेकिन परिवार का सुख मिलेगा, क्योंकि शुक्र आपका बेहतरीन अवस्था में है। केवल बृहस्पति को जो है बेहतरीन अवस्था में आना है। अब देखिएगा, आपका तीसरा सवाल है, ग्रह कलेश के कारण क्या घर छोड़कर कहीं और रहना पड़ेगा? नहीं, हथेली में ये कोई भी लक्षण आपके नहीं दिखाई दे रहे हैं। मेरा खराब समय कब तक और उपाय, उपाय में विधिवत तरीके से आपके व्हाट्सएप नंबर पर ऑडियो के माध्यम से भेज दूंगा, लिख करके भेज दूंगा। देखिएगा, अभी हथेली की जो रेखाएं हैं और जो पर्वत हैं, कहीं न कहीं साढ़े तीन वर्षों तक जो उथल पुथल है, जो संघर्ष है, मामला स्टेबल दिखाई दे रहा है। उसके बाद चीज़ें निश्चित ही बदलती हुई दिखाई देती यहाँ पे नज़र आ रही है। लेकिन इसके लिए क्या करना है, इसके लिए आपको जो उपाय है वो ज़रूर करने हैं। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि पेट की प्रॉब्लम है आपको, किस लिए है पेट, पेट की प्रॉब्लम? देखिए, एक ये बहुत ज़्यादा जब डाउन हो जाते हैं देवगुरु वृहस्पति, तो पेट की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है। और कहीं ना कहीं अगर बहुत ज़्यादा ख़राब हो तो टीबी की समस्या को भी ये बताता है, तो उतने ख़राब नहीं होने देना है। हाँ, पेट की प्रॉब्लम के लिए आपका जो ये है चंद्रमा, जो मन का कारक है, आपका जो सूर्य है वो भी कहीं ना कहीं जो है दबा हुआ है और कहीं ना कहीं ये मन पे भी प्रभाव पड़ रहा है। जब तक ये खराब रहेगा, ये खराब रहेगा, पेट की समस्याएं बहुत ज़्यादा रहेगी और साथ में आंतों संबंधी समस्याएं शुक्र के दूषित होने पे या शुक्र के खराब होने पे रहती ही रहती हैं। तो यहाँ पे शुक्र बहुत बली है, यहाँ पे चंद्रमा बहुत डाउन है, यहाँ पे सूर्य बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, जिसके कारण स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों का आपको जो है सामना करना पड़ता है। उसके साथ साथ चंद्रमा जब तक नेगेटिव रहेगा, मन गड़बड़ रहेगा, मानसिक परेशानी से ग्रसित होंगे, भावुकता बहुत ज़्यादा आएगी, कभी-कभी बात-बात पर आंख से आंसू बह जाएंगे, इस प्रकार की भावुकता आती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। इमोशनली बहुत ज़्यादा परेशान हो सकते हैं और जिसके कारण मन अच्छा नहीं रहेगा और मन से सीधा जुड़ा हुआ है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम। इसीलिए अगर व्यक्ति का मन सही नहीं होगा तो पेट भी सही नहीं रहेगा, पेट की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आएगी, क्योंकि मन पे सीधा प्रभाव डाल रहा है दोनों ग्रह मिलके। और जब मन पे प्रभाव रहता है तो डाइजेस्टिव सिस्टम पे प्रभाव पड़ता है, पेट की दिक्कतें बहुत बढ़ जाती हैं।
और ऐसा चंद्रमा किसी भी व्यक्ति का निगेटिव होता है तो माँ का सुख प्राप्त नहीं होता है। चंद्रमा इस प्रकार से खराब होने बैठ जाता है तो नींद आने में दिक्कतें आती हैं। आपका चंद्रमा खराब है, इसलिए अंत समय दुखदाई या ठीक रहेगा। इसको केतु से देखा जाता है कि कैसा रहने वाला है। देखो, उंगलियों के हिसाब से तो जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, ओल्ड एज आएगी, वैसे वैसे धन के मामले में जो आपकी प्रॉब्लम है वो पूर्णतः खत्म हो जाएगी और धन का भोग आप कर पाएंगे। ठीक, दूसरी बात है, कहीं ना कहीं जो है आपकी रेखाएं उदयमान स्थिति में आती हुई दिखाई दे रही है और आपको जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी एक अच्छा नॉलेज और अच्छे धन की प्राप्ति होने बैठ जाएगी और अपने स्वास्थ्य, अपना धन और अपना ऐश्वर्य भोगने का सुख आपको प्राप्त होगा। तो ये जो है सुखदायी रहेगा। क्या सरकारी नौकरी में परेशानी है? उपाय देखिएगा, जो आपकी करियर और धन की रेखा वो अत्यंत श्रेष्ठ है, लेकिन ये जब यहाँ तक पूरी पहुंच जाए तो गड़बड़ करती है। इसका मैं उपाय दूंगा, वैसे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं दिखाई दे रही है। टोने टोटके से बचने के उपाय वो तो दूंगा। क्या मेरे जीवन में एमएलए, एमपी, गवर्नर जैसे पद हैं? अब देखिएगा, यहाँ पे देखिएगा, ये जो आपकी ये राजयोग जो बन रहा है आपका, अगर आपका वृहस्पति उत्तम भाव में आ जाता है और जिस तरह से इसमें जो है वर्ग की आकृति है, निश्चित तौर पे अभी छोटा पद ही मिलेगा, बहुत बड़ा गरिमामय पद तो यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन कुशल प्रशासक हैं और राजयोग की प्राप्ति यहाँ पे है और करियर और धन की रेखा भी कह रही है कि राजयोग की प्राप्ति होगी। किसकी उपासना करनी है आपको? आपके जो इष्ट देव हैं वो भगवान शंकर यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं इस मामले के लिए। तीन ग्रह यहाँ पे, एक मंगल होता है, चंद्रमा होता है और सूर्य होता है। इनका पुष्ट होना बहुत जरूरी है और साथ में राजनीति के लिए देवगुरु वृहस्पति का हथेली में पुष्ट होना जरूरी है। विदेश यात्रा, अब विदेश यात्रा के जो है यहाँ पे साप योग दिखाई दे रहे हैं, लेकिन चंद्रमा के ठीक होने पे विदेश यात्रा। धन की स्थिति, ये तो मैंने बता ही दिया है कि ओल्ड एज में धन की स्थिति आपकी बहुत अच्छी है। अब चलते हैं आपके अन्य विश्लेषण पे। देखिएगा, आपने कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। यहाँ पे आप देखेंगे तो अंगूठे का पहले पौरवा काफ़ी छोटा है और दूसरा पौरवा बहुत बड़ा है।
ऐसी स्थिति में ऐसा जातक अपना नुकसान अपनी जल्दबाजी में करते हैं। निर्णयों के कारण ऐसे लोगों का नुकसान होता है। बड़ा सोच समझकर आपको निर्णय लेना है, बड़ा सोच समझकर। शुरुआती दौर थोड़ा सा पीड़ादायी ऐसे लोगों का रहता है। घर परिवार का भी सुख जीवन में ऐसे लोगों को कम मिलता है। ये साफ अंगूठा बताता है कि जो भरपूर सुख है वो नहीं मिल पाता है, कम मिलता है। ठीक, अब यहाँ पे देखिएगा, ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है और आपकी जो है मिडिल फिंगर की तरफ है। धार्मिक भावनाएँ आपके अंदर अत्यंत श्रेष्ठ अवस्था में है। ईश्वर में पूर्ण विश्वास है। विपरीत से विपरीत परिस्थिति क्यों ना आ जाए तो भी जो है ईश्वर में हमेशा विश्वास बना रहेगा। मिडिल फिंगर भी पूरी तरह से झुकी हुई है, ये शनि के नेगेटिव गुणों में वृद्धि करती है। आपको ये मानना चाहिए जो कुछ भी आपको प्राप्त होगा केवल और केवल अपने बलबूते पर ही प्राप्त होगा और बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने पर ही सफलता की आपको प्राप्ति होगी। ये यहाँ पे साफ दिखाई दे रहा है। अब इन दोनों के बीच में बहुत बड़ा गैप दिख रहा है। ये धन के मामले में पैंतीसवें वर्ष तक प्रभाव देता है। निश्चित रूप से तीन चीजों में से एक चीज प्रभाव रहा होगा, या तो खर्चीला स्वभाव बहुत ज्यादा रहा होगा, या तो धन के मामले में संघर्ष रहा होगा, या कहीं ना कहीं जो है धन के महत्व को नहीं समझ पाए होंगे जीवन काल के पैंतीसवें वर्ष तक। इन तीन चीजों में से एक चीज रहा होगा। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है इस तरफ, माने नेम फेम पाने की इच्छा, अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा यहाँ पे साफ दिखाई दे रही है। और इनके बीच में भी गैप है। ये जीवन काल के पचपनवें वर्ष तक, जीवन काल के पचपनवें वर्ष तक ठीक ऐसा ही प्रभाव रखेगा। या तो खर्चीला स्वभाव ज़्यादा रहेगा, कहीं ना कहीं खर्चा ज़्यादा होता जाएगा, हथेली में पैसा टिकना थोड़ा मुश्किल होगा। या तो धन के मामले में संघर्ष रहेगा, या तो धन के उतना महत्व नहीं समझ में आ पाएगा। इन तीन चीज़ों में से एक चीज़ बनी रहेगी जीवन काल के पचपनवें वर्ष तक।
उसके बाद की स्थिति अत्यंत श्रेष्ठ है। पचपनवें वर्ष के बाद की स्थिति धन के मामले में अत्यंत श्रेष्ठ है। मानी जीवन में ओल्ड एज में कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी, धन के मामले में परेशान होने वाली चीजें नहीं रहेंगी, ये बता रही है। अब हमने हृदय रेखा, मस्तिष्क रेखा के बारे में जान लिया है। अब देखिएगा, जीवन की रेखा इस तरह से जाती हुई पीछे जा रही है और यहाँ से लगातार जो है रेखाएं आ रही हैं। ये सीधी है और केतु की तरफ जाती हुई दिखाई दे रही है। एक तो ऐसे लोगों की जो उन्नति होती है अपने जन्म स्थान से दूर होती है, जन्म स्थान में ये लोग बहुत ज़्यादा उन्नति नहीं कर पाते हैं। दूसरी बात, जीवन में लगातार उन्नति तो करते हैं लेकिन उतार चढ़ाव के साथ कई बार अस्थिरता का सामना भी ऐसे लोगों को करना पड़ता है। ये कुछ चीज़ें केतु की तरफ दिखाई दे रही हैं। अंत समय मोक्ष का समय होगा, जैसे जैसे सिद्ध महापुरुषों को मोक्ष मिलता है ना, ये दिखाई दे रहा है। ये आपकी यात्राओं को बताता हुआ यहाँ पे दिखा रहा है। अब यहाँ पे देखिएगा, एक रेखा इस तरह से यूँ दिखाई दे रही है, ये जीवन की सहयोगी रेखा है। ये ये बता रही है कि निश्चित ही आने वाले समय में पचपनवें वर्ष के बाद अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं दूसरों का सहयोग अच्छे रूप में मिलता हुआ दिख रहा है। जीवन में जो भगवान की कृपा है उसका प्रसाद लगभग मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। दूसरा, ये रेखा इंगित कर रही है आप में जो अच्छी प्रतिभा है, जो तीव्र बुद्धि है आपकी, उसका आप सही से उपयोग कर पाएंगे। समय नज़दीक आता हुआ दिखाई दे रहा है। जो सोचने और समझने की शक्ति आप में विशेष रूप से है, जीवन काल में एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे। और जीवन काल के छप्पनवें वर्ष से आपका जो व्यक्तित्व है वो कहीं ना कहीं अपने आप में बहुत आकर्षण वाला, अच्छा खासा प्रभावशाली रहेगा और कहीं ना कहीं जमीन जायदाद से भी लाभ होने की संभावना यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लकड़ी का काम करेंगे और सूर्य मजबूत रहेगा तो उसमें भी जो है सफलता मिलेगी। और ये मजबूत हो गया, ये रेखा है तो राजनीति के क्षेत्र में कोई एक पद मिलने की संभावना को ये बढ़ा देगा। करियर और धन की रेखा भी बहुत सुंदर है, लेकिन ये बहुत आगे बढ़ जाए गई तो करियर और धन के मामले में और स्थिरता पैदा करेगा, मानी उस चीज़ को ख़त्म कर सकता है, नौकरी वाली चीज़ को, ठीक है ना। लेकिन धन के मामले में अच्छे रहेंगे। यहाँ से एक रेखा इस तरह से आती हुई और यूं जारी है।
ये चंद्रमा पे आ रही है जीवन की रेखा से। फ़ूड बिज़नेस है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट है। चंद्रमा के बलि होने पर इन क्षेत्रों में अगर आप जो है जाते हैं तो कामयाबी मिलती हुई दिखाई दे रही है। एक रेखा देखें तो भाग्य रेखा से मस्त ये मंगल पे आ रही है। ये बता रहा है कि ज़मीन जायदाद से कहीं ना कहीं लाभ होगा और आपके जीवन में पराक्रम आपके अंदर जो है तीव्र गति से बढ़ेगा। एक रेखा इस तरह से जाती हुई सूर्य पे जाती हुई नज़र आ रही है। चंद्रमा अगर आपका अत्यंत बली हो गया, पुष्ट आपने कर लिया और ये सूर्य पे दृष्टि गोचर कर रही है, इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं आप ऐसे कार्य करने वाले हैं जो देशी नहीं वरन विदेश तक आपकी कीर्ति फैलाएगा, यानी दूर देश तक आपका सम्मान बढ़ने वाला है अगर आपका चंद्रमा अत्यंत श्रेष्ठ अवस्था में आता है। इसका मतलब आप कोई ऐसा काम करेंगे, हो सकता है आप जो है राजनीति में चले जाए, राजनेता हो सकते हैं, कोई वक्ता हो सकते हैं, या कोई ऐसा व्यक्ति हो सकते हैं जो केवल अपने ही देश नहीं वरना अपने देश का नाम दुनिया में करने वाले होंगे। कुछ ऐसा आप करने वाले हैं। हो सकता राजनीति के क्षेत्र में हो, हो सकता किसी वक्ता के क्षेत्र में हो, कुछ ना कुछ आप बड़ा करने वाला है, लेकिन चंद्रमा और सूर्य के ठीक होने पे ये चीज होगी, साफ दिखाई दे रहा है इसमें। अब चलते हैं आपके शुक्र के बारे में हमने बता दिया, इसके बारे में हमने बता दिया है। शनि आपका कोई गड़बड़ नहीं कर रहा, ठीक है, लेकिन सूर्य आपका जो है थोड़ा सा डाउन है और जब तक सूर्य डाउन रहेगा, जो शारीरिक स्वास्थ्य है, जो खुशहाली है, जो उत्साह है, जो ऊर्जा है, इन चीज़ों की आपको चिंता करनी पड़ेगी। ये चीज़ हमेशा आपके साथ नहीं रहेंगी, इस बात का ध्यान रखना। और कार्यों में वो विस्तार, वो फैलाव, वो प्रयास सफल होना, ये चीज़ें नहीं होंगी। तो इसके लिए सूर्य क्रिया दूँगा, हमेशा करना। बुध पर्वत भी जो है यहाँ पे ठीक नहीं दिखाई दे रहा है, और जब बुध पर्वत ठीक ना हो तो वाणी की वो शक्ति नहीं रहती जो होनी चाहिए। ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं धन के मामले में हो, व्यक्तित्व के मामले में हो, वाणी के मामले में हो, कमजोरी को बताता है।
मंगल की स्थिति देखें तो ठीक ठाक है, पराक्रम रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। चंद्रमा देखें, बता दिया है, अभी आपका मणिबंध दोषयुक्त है। इसका मतलब है अभी कुछ समय तक जीवन में कोई ना कोई चिंता बनी रहेगी। लेकिन जिस तरह से यहाँ पे ये रेखा है, ये बता रही है कि आपने थोड़ा सा रूटीन चेंज कर लिया, आपने अपने खान पान पे ध्यान दे दिया और योग ध्यान क्रिया, सूर्य क्रिया और जो उपाय मैं दे रहा हूँ वो विधिवत तरीके से कर लिए तो कहीं ना कहीं आप अपने देश में ही नहीं वरन विदेश तक कीर्ति को फैलाएंगे। यानी दूर देश तक आपका सम्मान बढ़ने वाला है। इसका मतलब है किसी ऐसे क्षेत्र में जाने वाले हैं जिस क्षेत्र में जो है व्यक्ति नाम कमाता है। केवल अपने ही देश नहीं वरन अपने देश का नाम दुनिया में करने वाले व्यक्ति होंगे। इस प्रकार की ये रेखा यहाँ पे साफ दिखाई दे रही है, अत्यंत श्रेष्ठ रेखा है। और साथ साथ में जो है ये यहाँ पे एक वर्ग का चिन्ह है। ये व्यक्ति को कुशल प्रशासक बनाता है। ऐसा व्यक्ति साधारण घराने में जन्म ले तो भी अपने पराक्रम, अपने मस्तिष्क शक्ति और अपनी योग्यता के बल पर अत्यंत उच्च पद तक पहुंचते हैं और पूरे संसार में सम्मान पाते हैं। ये दो चीजें आपकी हथेली में बलिष्ठ अवस्था में है। केवल उपाय करिएगा और जीवन में उच्च स्तर पे जरूर पहुंचेगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।